प्रिये भक्तो आज आयोध्या में जो राम जी का अधवुद और अनुपम दिप मंदिर बनने जा रहा है इसका इतिहास सबको मालुम नहोगा कितने हिंदू भक्त और राम सेवकों ने अपनी जान की अहूतिया दी हैं यहां केबल दरसन करने पर एक दीपक जलाने पर कितने संघर्स किये साधू सन्यासी और महंतों ने तब जाकर हम खुल कर जैसरी राम के नारे लगा पा रहे हैं मुगलों के कितने अत्याचार हमारे बुजुर्गों ने सहे हैं आप अनुमान नहीं कर सकते जैसे तैसे 500 साल होते होते स्वर्गिये राजिर गानी ने ताला खुलवा भी दिया था मंदिर का फिर भी चबूत्रे पर विराजमान हमारे भगवान रामलला रहे संकट और विवाद बढ़ता ही गया योगी और मोदी जी की कोशस है की रामजन भूमी हमारी हो सके आंगे सुनते हैं क्या हुआ दीन दयाला उधर विसाला बिघन बिना सक दयान दान बिघन न कोई आने पाई पाधा हर गणपत भगवान कैसे बना अयोत्या मंदिर संजो गाथा करे बखान बड़ा दुपी प्रहस यहां का सुन करके होंगे हैरान खास खास हम घट न सनाएं सुनना बैया दे कर ध्यान राम जन में भूमी पाने को चली गई लाखों की जान साल पाँच सो पूरे बीते दो हजार उन्नी से महान तब हम को जाके मिल पाया राम जनम का ए ये सान तब हम को जाके मिल पाया तब हम को जाके मिल पाया राम जनम का ए ये स्तान सदियों पहले इस मंदिर को पावर ने करवाया जूर मुगलों का तब राज यहा था सत्ता की मस्ती का सुरूर जम के अत्या चार बुकरता उनके किस्ते जग मसहूर हर हिंदू पर जुल्म बुढाते लूट पात करते भरवूर प्रभूराम की मिली निसानी यहां पे मंदिर रहा जरूर मीरा वाकी सेन पती था बाबार जिसका रहा हुजूर तोपस जिसने गिराया मंदिर उसने मजहद का दस दूर हिंदू इनको रोकने आए तोप दिखा कर कर दिया दूर हिंदू इनको रोकने आए हिंदू इनको रोकने आए तोप दिखा कर कर दिया दूर दीवारे मंदिर की गिरा कर यही पर मस्जद लिया पनाई तब से हिंदू लड़ते आए रहे है अपना खून बहाई के हिलाई ये बाबरी मस्जद मुस्लिम आई इद मनाई हो गया कब जाई इन लोगों का राम प्रभूबे घर के हिलाई हिंदू जिसको कभी न भूले एसी हम तारीक बताई मार्च कथा वो महिना सुन लो और तारीक 21 कहाई सन पन्रा सो अटा इस था योगो योगो तक भूले ना थीकाली मनहूस घड़ीवो मंदिर में कब जाऊ पाई थीकाली मनहूस घड़ीवो थीकाली मनहूस घड़ीवो मंदिर में कब जाऊ पाई पात है इसा पहले की आप सभी तो रहे बतार बह गया था सरी हूप की बाढ़ से उसने जिसे दिया बनवार फिर सालों ऐसे ही दीते राजा विक्रमा दिते जो आए रामे का मंदिर हुआ खंड हर विक्रमा दिते जिसे चमकाए बहुत पुरानी बात है तो जिसका लेके अभी मिल जाए मुगलों ने अपने सासन में पही मंदिर तोड़े बत लाए कई नंगरों के नाम बदल कर मुसलिम नाम दिये रखवाँ हर हिंदू के दिल में लेकने ज्वाला रोज भड़कती जाँ हर हिंदू के दिल में लेकने हर हिंदू के दिल में लेकन ज्वाला रोज भड़कती जाँ मुगलों के सासन में भी तो हिंदू भाई लड़ते जाँ काई राजा महराजा अपनी सेना लेकर के टकराई कटरवादी देशे में बैठे उनके हम आधी ने कहा कुछ हिंदू को मरवा देते किसी को देदी रहे बनाए कब जे में थी पूरी आयोध्या फिर हिंदू भी जतन लगाए परंपरा है सद्य पुरानी हिंदू कोई डरते ना एक कमी हिंदू लोगों में पटरवादी ना बन पाई अगर एक हो जाते हिंदू देते अपनी धूमे मचाई अगर एक हो जाते हिंदू अगर एक हो जोते हिंदू देते अपनी धूम मचाई राम मंदिरे ध्वस्त हुआ तो हिंदू तदियों से वोख लाई पाते अलुद्या भीटी रियासते राजा माहिताब किहलाई दूजी रियासत हंसबर थी जो रड़े पे जैसे है राजा पता रानी थी जे राज नाम के जो मैदान में कूंदी आई पंडित देवी दिन पंडे मिलकर के सारे टकराई हिला दिये मुगलों को लेकने सत्ता उनकी जीत न पाए मिटा दिये सब राज पाथ भी जीवा ने अपना बचा न पाए मुगलों की से नाला खौम है भूल में इनको दिया मिलाए मुगलों की से नाला खौम है मुगलों की से ना लाखों में धूल में इनको दिया मिलाद अमर हुए मंदिर की खातिर रामक पलदानी केहलाई सोला सो अंधा बन सन से सन सत्रा सो साथ बताई तीस योधे हुए तिने में हिंदू बार बार तक राई बाबा वेश्च विदास साथ में गोपाल से मुख्या बने आई दसम गुरू को बिंद सिंग भी अपने नहंगों को भुजवाई ठाकुर जग दंबा भी आए भगवा लेकिन ना लेहराई राज था तब ओर अंग जेव का उतने ताकत जो टन पाई हिंदू सारे बिखर हुए थे सेना से कम जोर कहाई हिंदू सारे बिखर हुए थे हिंदू सारे बिखर हुए थे सेना से कम जोर कहाई सन पंद्रा सो तीस से लेकर पंद्रा सो छपन के हिलाई हिंदू और मुगलों की सेना जिनके बीच तस युद्ध बताई पंद्रा सो छपन के आगे सन सो ला सो पाच कहाँ इतने छोटे समय के अंदर बीस युद्ध इत हात बताई इनके बाद में अकवर आया थोड़ी रहम दिल जो के लावीर वलो और तोडर मलकी प्रेम पूर्वक मानी राइत मस्चिद के ठीक सामने चबू तेरा को दिया बनवा चबू तेरे पर राम मंदिर हिंदू मंदिर ले बना चबू तेरे पर राम मंदिर चबू तेरे पर राम मंदिर हिंदू मंदिर ले बना चबू तेरे पर राम मंदिर के बिबाद में युद्ध के कारण एक नबाब सामने आये पूजान करने हिंदू आये हिंदू मुसलिम अनुमति पाये जगला जन्डट थमा कहाई हिंदू मुसलिम अनुमति पाये हिंदू मुसलिम अनुमति पाये जगला जन्डट थमा कहाई अन्तिम नबाब अबद कि भेजो वासर अली साह के लाँ इनके समय दो युद्ध हुए है पोरा निन ने किया उपाये एक हिंदू एक मुसलिम इस्टे इंडिया तीजा कहाँ तीने पक्ष को साथ में रख कर एक कमीशन दिया पनाई दिया कमीशन ने ये फैसला यहाँ पर मश्य दिना के हिलाई पहले से ही रहा है मंदिर मुसलिम ठैसला माने ना विवाद लेकिन थमा नहीं तो हर कत में अंगरेज थे आए अमीर अली बाबारा में सरण को पिये तो हिमली पर लटकाए अमीर अली बाबारा में सरण को अमीर अली बाबारा में सरण को जिये थे इमली पर लटकाए तब से यह पर लगा था ताला हैसला इसका धारा कहा कोई इसको मस्चिद कहता हिंदू मंदिर कहते जाए बाहर से ही पूजा करते बाहर से ही सीस जुपाए बात गरम जब हो जाती थी आपस में जाते टकराए भूमी कहलाती बिवादते पिये मेरा जिव गांधिया एक भरवरी संच्यासी था यहां का ताला दिया खुला जैसे ताला खुला यहां का भक्त राम के भीड लगाए अंदर अंदर सुलग रहे थे गुपत योजना रहे बनाए अंदर अंदर सुलग रहे थे अंदर अंदर सुलग रहे थे गुपत योजना रहे बनाए छे दिसंबर 92 को कार से बक लाखो आय कार से बक होस में न थे जो से अपना रहे दिखाए मस्जिद की जो बनी थी गुम्मद उसको पूरा दिये दहाए इस घटना से पूरे देश में कई कई मजहब तक राए जेसे देसे सांत हुए सब मगर समस्या विकट कहाए कोट में ले कई मसले को कैसा लों तक चलता जाए मस्जिद वाले मंदिर वाले गाबा अपना रहे बताए मंदिर पहले यहां बना था सबूत इसका जो मिल जाए मंदिर पहले यहां बना था मंदिर पहले यहां बना था सबूत इसका जो मिल जाए यही बना आधार हमारा हिंदू भाई बेजे कहां जीत गई अपनी सचाई खुसी नईस की वर ने जाए दो हजार उन्नीस तसनबो नोन मंबर माह कहां लोटे जो पनवास सिरघुवर हिंदू घर घर दीप जलाई साल पॉच सो लड़ते लड़ते लाखो हिंदू जान गवाई साधू जन तिरी सी सन्यासी जूम जूम के नाची नाई त्यास रचा भगवाने अपने घर में रघवर आय लिखान रंजन सेन ने आला संजू बगेल प्रेम सिकाल संजू बगेल ने गाती आयाला